हेलो फ्रेंड्स रंडवीर सिंग ने अपने दमदार अभिन्यक एकान बोलीवुड में पहचान बना ली है उन्होंने 2010 में फिल्म बैंड बाजा 12 से फिल्मे सफर की सुरुवात की थी रंडवीर का जर्म 6 जुलाएं 1985 को मुंबई के एक सिंधी परिवार में हुआ इनका बास्त्विक नाम रंडवीर सिंग भवनानी था रंडवीर के पिता जगदीर सिंग भवनानी एक बिजनसमेन है जबकि मा अंजू भवनानी अपने परिवार को संभालती है 1947 में भारत वी भाजन के समय इनका परिवार कराची से मुंबई आ गया था रंडवीर ने मुंबई के HR College of Commerce and Economics से पढ़ाई की रंडवीर ने इसना तक की पढ़ाई अमेरिका में पूरी की है वे सुरू से ही फिल्मों में काम करना चाहते थे लेकिन परिवार की प्रस्फूम फिल्मी जगत से नहीं थी उन्होंने अमेरिका से वापस आने के पाद विग्यापन मारकेट में काम करना शुरू किया उन्हें यहाँ पर कॉपी राइटर के तोर पर काम मिला लेकिन में एक्टिंग करना चाहते थे इसलिए उन्होंने यहाँ से काम छोड़ दिया रन्वीर ने 2010 में यसराज बैनर की पहली फिल्म में काम किया इस फिल्म का नाम है बैन बाजा बारा उन्हें इस फिल्म के लिए फेर अवार्ड में सर सेट मेल डेबी पुसकार मिला था रन्वीर अपने अफेर को लेकर भी अक्सर चर्चा में रहते थे इनके पहले अफेर की चर्चा है मालनी की छोटी बेटी अहना देवल के साथ रही है इसके बाद अभी नेतरी अनुस्का शर्मा के साथ इनका नाम जोड़ा गया था बाद में मेडिया में इनके और दीपई का के अफेर की भी खोब चर्चा रही है रन्वीर की लोग प्रियता का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि उन्हें 2016 फॉर्ब्स इंडिया में सेलिब्रिटी के तोर पर सोवाज स्थान मिला था आज रन्वीर बॉलीवर्ड में स्थापित हो चुके हैं तो दोस्तों आप बने रहें YRY18 के साथ हॉलीवर्ड बॉलीवर्ड और देश ही देश की महन हस्तियों के बारे में जानकारी के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद